Hello everyone, welcome to another video by Ssc Scholars. Guys, vocabulary की सीरीज में आज हम Word Power Made Easy का Chapter नंबर 10 पढ़ने वाले हैं, जिसमें हम बात करेंगे about common phenomena and occurrences, यानी कि कुछ ऐसी चीज़ों के बारे में बात करेंगे जो कि इस फिजिकल वर्ल्ड में बहुत ही कॉमनली आपको देखने को मिल जाएंगी। बुक की अगर मैं बात करूं तो इस Chapter को सेशन नंबर 39 टू 41 के बीच कवर कराया गया है, जिसको मैं आज आपको 20 टू 30 मिनट्स के बीच में पढ़ा दूंगा। सो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला वर्ड आपका आता है पेन्यूरी। पेन्यूरी आपका बना है रूट वर्ड पेन्यूरिया से, जिसका मतलब है नीड या फिर बोलिए स्कैरसिटी, यानी कि किसी चीज़ की ज़रूरत या फिर किसी चीज़ की कमी। तो पेन्यूरी एक ऐसी स्थिति है, एक ऐसी कंडीशन है जिसमें कि आपको पैसे की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, यानी कि आपकी जो फाइनेंशियल रिसोर्सेज हैं उनकी आपके पास बहुत ही ज़्यादा कमी है, बहुत ही ज़्यादा उनकी आपको ज़रूरत है। तो ये एक ऐसी स्टेट है जिसमें कि इंसान जो है एक्सट्रीमली पुअर होता है, यानी कि बहुत ही ज़्यादा, हद से ज़्यादा गरीब वाली जो है ये स्थिति है। Then एक वर्ड आता है एफ्लुएंट। एफ्लुएंट में देखिए आपका जो है ए एफ एक प्रेफिक्स यूज किया गया है जिसका मतलब है टुवर्ड्स, यानी कि टुवर्ड्स का मतलब होता है की तरफ, ठीक है, टुवर्ड्स। उसके बाद में फ्लू बना है फ्लुओ से, जिसका मतलब है फ्लो, यानी कि बहना। तो एफ्लुएंट क्या है, एक ऐसी स्थिति है, एक ऐसी कंडीशन है जिसमें कि आपकी तरफ पैसा बहता है, ठीक है। तो यानी कि ये बेसिकली पेन्यूरी का जस्ट अपोजिट है। पेन्यूरी में क्या है, बंदा बहुत ही ज़्यादा गरीब था, और एफ्लुएंट का मतलब क्या है, यहाँ पर बंदा बहुत ही ज़्यादा अमीर है, पैसे वाला है। तो यानी इसके पास बड़े घर हैं, बड़ी बड़ी गाड़ियाँ हैं, महल हैं एक तरीके से बोलिए, ठीक है। इसको खाने के लिए दो रोटियाँ चाहिए पर इसके पास पाँच रोटियाँ हैं। तो ये क्या है, आदमी जो है ये बहुत ही ज़्यादा अमीर है, एक वेल्दी पर्सन है। क्लियर। एक वर्ड में अगर हम बोलें तो एफ्लुएंट का मतलब क्या है, वेल्दी, या फिर बोलिए एक ऐसा पर्सन जिसकी तरफ पैसा जो है बह रहा है, money keeps flowing to you. अगर मैं आपको एफ्लुएंट बोलता हूं तो इसका मतलब है पैसा आपकी तरफ बह रहा है। Then एक वर्ड आता है एनोडाइन। एनोडाइन आपका बना है, देखिए एन, ये जो ए एन लगा है ये है एक नेगेटिव प्रेफिक्स, यानी कि ये जिस वर्ड के साथ लगेगा उसका मीनिंग को नेगेटिव बनाएगा। और ओडाइन, ओडाइन का मतलब है पेन, यानी कि दर्द। तो एनोडाइन का मतलब क्या है, पेन को कम करना या फिर खत्म करना। अब देखिए आपको कोई पर्सन एक स्टेटमेंट दे रहा है, कोई आपसे बात ऐसी बोली जिसकी वजह से आपका पेन कम हो रहा है, तो यानी कि एक बात जो आपके इमोशनल पेन को कम कर सकती है, ठीक है। उसी तरीके से कोई मेडिसिन है या फिर कोई ड्रग है, वो क्या है, आपके फिजिकल पेन को कम कर सकता है। तो दोनों को ही हम एनोडाइन बोलेंगे, यानी कि कोई भी ऐसी चीज़ जो कि आपके पेन को कम करती है, चाहे वो पेन आपका इमोशनल हो चाहे वो पेन आपका फिजिकल हो, अगर उसको कम करती है, अगर उसको खत्म करती है तो उसको हम बोलेंगे एनोडाइन। क्लियर। Then आता है यूफेमिज्म। यूफेमिज्म में देखिए आपका प्रेफिक्स यूज किया गया है ई यू। ई यू जो आपका प्रेफिक्स है इसका मतलब है गुड, यानी कि अच्छा। और फेमिज्म, फेमिज्म आपका बना है फेम से, जिसका मतलब है वॉइस, यानी कि आवाज। तो देखिए something said in a good voice, यानी कि कुछ कुछ भी बोला जा रहा है आपसे, लेकिन वो जो है बहुत ही ज़्यादा अच्छी आवाज़ में, बहुत ही ज़्यादा गुड वॉइस में बोला जा रहा है, तो उसको बोलेंगे यूफेमिज्म। क्लियर। देन आता है यूफनी। तो यूफनी में भी देखिए ई यू आपका आ गया, यानी कि गुड, कुछ अच्छे की बात की जा रही है। और फोनी, फोनी आपका बना है फोन से, जिसका मतलब है साउंड, यानी कि ध्वनि। तो यूफोनी का मतलब है गुड साउंड। गुड साउंड का मतलब क्या है, देखिए प्लीजेंट रिदम, जो कि आप गाने वगैरह सुनते हैं वो आपको अच्छे लगते हैं, ठीक है, प्लेजेंट लगते हैं। क्यों? क्योंकि उनमें एक रिदम होती है, ठीक है, उनमें एक जो है काफ़ी जो है तरीके से एक इंटरवल के बाद, एक डेफिनेट इंटरवल के बाद चीज़ें को रिपीट किया जाता है, तो वो जो है आपको बहुत ही ज़्यादा प्लेजेंट लगता है, गुड साउंड है, इसलिए उसको बोलेंगे यूफोनी। आगे चल के हम बात करेंगे कि अगर साउंड जो है, अगर रिदम अच्छी नहीं है तो उसको हम क्या बोलेंगे। ये तो अच्छी साउंड है, अगर साउंड अच्छी नहीं है उसको क्या बोलेंगे, वो हम आगे डिस्कस करेंगे। देन आपका वर्ड आता है यूलॉजी। यूलॉजी में भी आपका ई यू एक प्रीफिक्स यूज किया गया है, जिसका मतलब है गुड यानी कि अच्छा, और लॉजी, लॉजी बना है लोगस से, जिसका मतलब है वर्ड या फिर स्पीच। एक चीज याद रखिए, अभी तक जो आप पढ़ते आए हैं वो आप पढ़ते आए हैं कि लॉजी का मतलब होता है किसी भी चीज़ की स्टडी या फिर किसी चीज़ की साइंस, बट याद रखिए लोगस का मतलब यहाँ पर क्या है, वर्ड या फिर स्पीच, यानी कि शब्द या फिर बोलिए किसी की स्पीच। तो यूलॉजी का मतलब क्या हो गया, गुड स्पीच, यानी कि अच्छी स्पीच देना, किसी के बारे में अच्छा बोलना। और बेसिकली यूलॉजी जो है तब दी जाती है जब कोई पर्सन की डेथ हो जाती है, तो उसकी प्रेस में एक फॉर्मल स्पीच दी जाती है, ठीक है, उसको जो है बताया जाता है कि ये बंदा इतना अच्छा था और ये ये काम इसने अच्छे किए थे, क्लियर, तो उसको हम बोलते हैं यूलॉजी। देन आता है यूफोरिया। यूफोरिया में भी देखिए ई यू आपका आ गया, यानी कि गुड। फोरिया का मतलब है फीलिंग्स, यानी कि भावना, तो अच्छी भावना उनको क्या बोलेंगे, यूफोरिया। देन आता है यूथेंसिया। यू यानी कि गुड, और थेंसिया बना है थेनेटोस से, जिसका मतलब है डेथ या फिर बोलिए मृत्यु, तो यानी कि गुड डेथ, अच्छी मृत्यु। अब अ-, मृत्यु अच्छी कैसे हो सकती है, तो देखिए काफ़ी सारे बंदे जो हैं वो, अ, मरते हैं तो उनको काफ़ी ज़्यादा पेन होता है, ठीक है, काफ़ी ज़्यादा पेन के बाद वो मरते हैं। तो अच्छी डेथ का मतलब है कि वो बिना किसी पेन के जो है उनकी डेथ हो गई, तो वो एक अच्छी डेथ मानी जाती है और उसको बोलते हैं यूथेंसिया। देन आता है प्लेटिट्यूड। प्लेटिट्यूड देखिए आपका बना है प्लेटिस से, जिसका मतलब है फ्लैट यानी कि चपटा। तो प्लेटिट्यूड का मतलब क्या है, एक फ्लैट स्टेटमेंट, यानी कि आपसे मैं कुछ उम्मीद कर रहा हूं कि आप कुछ एक्साइटेड बोलेंगे, बट आप कुछ ऐसी बात बोलते हैं बहुत ही ज़्यादा बोरिंग सी। हो सकता है आप सच बोल रहे हैं, मे बी ट्रू, बट जो आप बात बोल रहे हैं वो बहुत ही ज़्यादा बोरिंग है। तो यानी कि बहुत ही ज़्यादा एक तरीके से फ्लैट आपने बात बोली, कुछ भी मुझे जो है जितना मैं एक्साइटेड था उस हिसाब से वो नहीं थी, तो उसको क्या बोलते हैं, प्लेटिट्यूड बोलते हैं। देन आता है एवेनेसेंस। एवेनेसेंस में देखिए ई आपका प्रीफिक्स आ गया, ई आ गया, इसका मतलब है आउट यानी बाहर करना।
वेनेसेंस आपका बना है वेनेस्को से, जिसका मतलब है टू वैनिश, यानी कि खत्म करना। तो एवेनेसेंस क्या है? एक ऐसी कंडीशन जिसमें कि जो आपकी चीज़ है, जो आपकी वस्तु है, वो बहुत ही शॉर्ट टाइम के लिए जो है एग्जिस्ट करती है। ठीक है, कोई ऐसी चीज़ है जो कि बहुत ही कम समय के लिए आपके साथ है और उसके बाद वो धीरे-धीरे जो है वैनिश हो जाएगी और पब्लिक उसे भूल जाएगी। क्लियर? तो यानी कि इवेनेसेंस का मतलब आपको समझ आएगा ये क्या है, एक कंडीशन है। ये जो आपके, अ, थोड़े समय के लिए रहना और फिर ख़त्म हो जाना, इस कंडीशन को बोलते हैं एवेनेसेंस। और जिस पर्सन के साथ या जिस वस्तु के साथ ये चीज़ हो रही है उसको बोलते हैं एवेनेसेंट। यानी कि कुछ ये तो एक हो गई कंडीशन यानी कि अवस्था, और ये जिसके साथ हो रही है उस पर्सन को बोलेंगे, उस चीज़ को बोलेंगे एवेनेसेंट। तो देखिए एक चीज़ आप याद रखिए, अगर किसी वर्ड के बाद में सेंस आ रहा है S C E N C E, उसका मतलब है बिगिन टू। जैसे कि ये जो चीज़ है, ये जो कंडीशन है, इसमें ये जो कोई भी चीज़ होगी ये वैनिश होना स्टार्ट हो गई, यानी बिगिन टू वैनिश, कोई भी चीज़ खत्म होना स्टार्ट हो गई। तो सेंस का मतलब क्या है? Begin to. Then आपके काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग वर्ड्स आते हैं, लियोनाइन। लियोनाइन में देखिए एक चीज़ देखिए, ये जो आपके बाद में सफिक्स I N E लगा हुआ है, इसका मतलब क्या है? लाइक। लाइक का मतलब, अ, किसी चीज़ के समानता, ठीक है, सिमिलर टू, किसी चीज़ के समान या फिर किसी चीज़ की तरह। और लियो आपका लगा हुआ है, लियो का मतलब क्या है? लॉयन यानी कि शेर। तो लियोनाइन का मतलब क्या हो गया? एक शेर की तरह, लाइक अ लॉयन। यानी कि अगर मैं किसी बंदे को लियोनाइन बोलता हूं तो उसका मतलब है कि उसका जो बिहेवियर है, उसका जो काम करने का तरीका है वो कैसा है, एक शेर की तरह है। ठीक है, आप बोलते हैं ना ये बंदा तो शेर की तरह काम करता है, शेर की तरह भागता है, या फिर बोलिए अगर कोई पर्सन नहीं डरता तो आप बोलते हैं ये तो शेर की तरह है, तो उसको आप क्या बोलेंगे? लियोनाइन बोलेंगे। उसी तरीके से कैनाइन, तो देखिए कैनाइन में कैन आपका बना है कैनिस से, जिसका मतलब है डॉग यानी कुत्ता, तो कैनाइन का मतलब हो गया like a dog. Bovine, bovine में देखिए बी ओ वी आपका आया है बोविस से, जिसका मतलब है काउ यानी गाय, तो बोवाइन का मतलब हो गया लाइक अ काउ, एक गाय की तरह। अब देखिए कोई भी पर्सन अगर बहुत ही ज़्यादा इनोसेंट, बहुत ही ज़्यादा, अ, एक तरीके से बोलेंगे सिंपल और बहुत ही ज़्यादा एक, अ, आप बोलिए उससे कुछ भी कह दो उस पर कोई असर नहीं पड़ता, उसको जल्दी से गुस्सा नहीं आता, तो आप उसको क्या बोलते हैं कि ये पर्सन बहुत ही ज़्यादा गऊ है, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा जो है एक तरीके से, अ, समझदार और सिंसियर एक बंदा है, तो उसको हम क्या बोलेंगे? लाइक अ काउ। Then आता है फेलाइन। फेलिन आपका देखिए I N E आया है, यानी कि लाइक या फिर बोलिए सिमिलर टू, किसी चीज़ के समान या फिर किसी चीज़ के जैसा। अब फेल आपका बना है फेलिस से, यानी कि कैट, बिल्ली, तो बिल्ली के जैसा, लाइक अ कैट।
देन आता है पोर्सिन। पोर्सिन में देखिए पोर आपका बना है पोकस से, जिसका मतलब है pig, like a pig. Vulpine, vulp आपका बना है वल्पस से, जिसका मतलब है फॉक्स, यानी लाइक अ फॉक्स। अब देखिए कोई बंदा अगर चालाक है बहुत ज़्यादा तो आप उसको क्या बोलेंगे, वल्पाइन बोलेंगे, यानी कि एक लोमड़ी की तरह चालाक है वो। देन आपका आता है अर्साइन। अर्साइन में देखिए यू आर एस जो है, अर्स जो है ये बना है अर्सस से, जिसका मतलब है बियर। तो अर्साइन का मतलब क्या हो गया, like a bear. Then lupine, lupine में लू आपका बना है लूपस से, जिसका मतलब है वॉल्फ, तो लाइक अ वॉल्फ। अब काफ़ी ज़्यादा बंदे बहुत ही ज़्यादा अगली होते हैं, ठीक है, तो उनको हम क्या बोलते हैं, लाइक अ वॉल्फ, ठीक है, एक भेड़िए की तरह, लुपाइन। इक्वाइन, इक्वाइन में देखिए इक्यू आपका बना है इक्वस से, जिसका मतलब है हॉर्स, यानी कि घोड़ा। ये हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। तो इक्वाइन का मतलब क्या हो गया, लाइक अ हॉर्स, एक घोड़े की तरह। अगर कोई बंदा बहुत तेज भागता है तो आप बोलते हैं कि घोड़े की तरह भाग रहा है, आप उसको ये मत बोलिए, आप उसको सीधा बोलिए कि इक्वाइन। क्लियर, इक्वाइन का मतलब क्या हो गया, घोड़े की तरह। अब आता है कैकोफनी। देखिए मैंने आपको बताया था कि यूफनी क्या है, अच्छी साउंड, तो उसी तरीके से कैकोफनी का मतलब है बैड साउंड। क्यों? क्योंकि देखिए कैको जो है ये कैकोस से बना है, जिसका मतलब है बैड, यानी कि बुरी या फिर बोलिए हार्श। तो कैकोफनी का मतलब क्या है, एक बैड साउंड या फिर बोलिए हार्श साउंड। सिंपल एक वर्ड में अगर मैं बोलूं तो बहुत ही ज्यादा अगली, नॉइसी। क्लियर। देन आता है टेलीफोन। अब देखिए फोनी की बात कर रहे हैं तो टेलीफोन की बात कर लेते हैं। तो देखिए टेलीफोन आपने सुना है, तो टेली में देखिए फोन जो है ये, इसका मतलब क्या होता है, साउंड यानी कि आवाज़, और टेली का मतलब है फार यानी कि दूर। तो दूर से आवाज़ आना उसको क्या बोलते हैं, टेलीफोन बोलते हैं। Clear, sound from a far. Then आता है सैक्सोफोन। तो सैक्सोफोन देखिए फोन का मतलब क्या है, साउंड। तो ये एक इंस्ट्रूमेंट है जिसके अंदर से साउंड निकलती है, तो ये एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है, ठीक है, इसके अंदर से साउंड निकलती है इसलिए फोन आ गया। और सैक्सो इसलिए आ गया क्योंकि ये जिस साइंटिस्ट ने, जिस पर्सन ने डेवलप की है उनका नाम था सेक्स से, ठीक है, तो इसीलिए इसका नाम क्या पड़ गया, सैक्सोफोन। देन आता है जाइलोफोन। तो देखिए फोन का मतलब आपको पता है साउंड, और जाइलो बना है जाइलोन से, जिसका मतलब है वुड यानी कि लकड़ी। तो साउंड्स थ्रो वुड, ये क्या कहलाया, जाइलोफोन क्या होगा, साउंड्स थ्रो वुड यानी लकड़ी के थ्रू आवाजें। अब आता है कार्निवोरस। कार्निवोरस में देखिए आपके दो रूट वर्ड्स हैं। सबसे पहला कार्निस, जिसका मतलब है फ्लैश, यानी कि ये क्या एक तरीके से सॉफ्ट पार्ट जो होता है ह्यूमन बॉडी का, मांस आप जिसे बोलते हैं, ठीक है, स्किन और बोन के बीच का जो पार्ट होता है उसको बोलते हैं हम फ्लैश। देन आता है वोरस। वोरस आपका बना है वोरो से, जिसका मतलब है टू डिवोर। सीधे सीधे समझिए वोर का मतलब है खाना। क्लियर। तो कार्निवोरस का मतलब क्या हो गया, जो कि कार्निस फ्लैश और ईट, तो जो कि फ्लैश को खाता है यानी मांस को खाता है, तो आप बोल सकते हैं मीट ईटिंग। कार्निवोरस आपने बायोलॉजी में पढ़ा होगा, कार्निवोरस आप कौन से एनिमल्स को कहते हैं? जो मीट खाते हैं, ठीक है, जो मांस खाते हैं। उसी तरीके से आपने पढ़ा होगा ओमनीवोरस। ओमनीवोरस का मतलब क्या है? जो मांस भी खाते हैं और हरी चीज़ें यानी कि सब्जियां वगैरह भी खाते हैं। उसी तरीके से आपने हर्बीवोरस भी पढ़ा होगा। हर्बीवोरस में देखिए हर्बा का मतलब क्या होता है? हर्ब, यानी कि हरी सब्जियां वगैरह या फिर बोलिए पेड़ पत्ते वगैरह। तो जो पेड़ पत्ते वगैरह खाते हैं, जो वेजिट वेजिटेरियन होते हैं, उनको बोलते हैं हर्बीवोरस, और जो आपके नॉन वेजिटेरियन होते हैं उनको बोलते हैं कार्निवोरस। जो दोनों चीज़ें खाते हैं यानी कि वो वेज भी हैं और नॉन वेज भी हैं, उनको बोलते हैं ओमनीवोरस। अब यहाँ पर हमने कार्निवोरस पढ़ा तो कार्नी से रिलेटेड कुछ और वर्ड्स डिस्कस कर लेते हैं, कौन-कौन से वर्ड्स डेवलप होते हैं। देखिए कार्निस से ही बनता है आपका कर्नल। कार्नल का मतलब क्या है? फ्लैशी, सेंसुअल या फिर बोलिए ल्यूब्रिशियस। क्लियर? यानी कि कार्नल का मतलब क्या है, एक तरीके से आपके जो आ, मांस है, ठीक है, उसमें जो आपको सेंसुएशन हो रही है, सेंसुअल जो है, वो आपका कार्नल कहलाएगा। देन आता है इनकारनेट। इनकारनेट का मतलब है इन द फ्लैश. तो देखिए ये आपने काफ़ी बार सुना होगा, इनकारनेट आ, एक तरीके से डेविल इनकारनेट, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है कि जो आपका फ्लैश है, मांस के अंदर जो है वो डेविल है। क्लियर? तो ये जो है काफ़ी ज़्यादा वर्ड्स यूज़ होते हैं इंग्लिश लैंग्वेज में, हालांकि आपके एग्जाम के पर्पज़ से ये बिल्कुल भी इम्पोर्टेंट नहीं है, बट काफ़ी बार आप जब बुक्स को रीड करते हैं तो उनमें ये वर्ड्स आ जाते हैं बीच बीच में, इसलिए मैं आपको ये बता रहा हूँ। रीइंकार्नेट का मतलब क्या है कि रीबर्थ, ठीक है, री का मतलब अगेन दोबारा, और इनकारनेट का मतलब है इन द फ्लैश यानी कि मांस में आ जाना। तो दोबारा किसी पर्सन के अंदर मांस आ जाना तो वो क्या कहलाएगा? रीबर्थ कहलाएगा। यानी कि ये एक इस तरीके से है, एक तरीके से अवतार लेना, ठीक है। इनकारनेट का मतलब है अवतार लेना और री इनकारनेट यानी कि दोबारा अवतार लेना। Clear, simple. देन आपने ओमनीवोरस पढ़ा, तो ओमनी का मतलब क्या था? ऑल, या फिर बोलिए एवरीथिंग, जो कि हर चीज को खाते हैं। तो यहाँ पर देखिए ओमनिस का मतलब ऑल और ओमनीपोटेंट आपका पहला वर्ड है। तो पोटेंट का मतलब क्या है? पोटेंट आपका बना है पोटेंट से, जिसका मतलब है पावरफुल यानी शक्तिशाली या फिर शक्तियों से भरा हुआ। क्लियर? तो ओमनीपोटेंट क्या हो गया? ऑल पावरफुल, ठीक है, यानी कि जिसके पास सारी शक्तियां हैं। जैसे कि आप ये जो है ओमनीपोटेंट आप गॉड के लिए भी यूज करते हैं या फिर किसी एक तरीके से बोले ऑफिशियल के लिए, गवर्नमेंट ऑफिशियल के लिए भी आप यूज कर सकते हैं, फॉर एज किंग, ठीक है। राजा के पास भी सारी पावर्स होती हैं तो उसको भी हम ओमनीपोटेंट बोल सकते हैं। देन आता है ओमनिसिएंट। ओमनिसिएंट में भी आपका ओमनी जिसका मतलब है ऑल यानी कि सभी, सिएंट आपका बना है साइंस से, जिसका मतलब है नोइंग, यानी कि जानना, जो कि हर चीज़ को जानता है, हर चीज़ की जानकारी है, उसको हम बोलते हैं ओमनिसिएंट। ठीक है, हर चीज़ की जानकारी यानी कि ये जो है इनफाइनाइटली वाइज है, यानी कि बहुत ही ज़्यादा, हद से ज़्यादा समझदार है किसी चीज़ की आपको, यानी आप एक ऐसे पर्सन हैं, आपको सब चीज़ की जानकारी है, तो आप क्या हैं, बहुत ही ज़्यादा वाइज हैं, बहुत ही ज़्यादा समझदार हैं, बहुत ही ज़्यादा इंटेलिजेंट है, हद से ज़्यादा, इनफाइनाइटली। क्लियर। देन एक वर्ड आता है ओमनी प्रेजेंट। ओमनी का मतलब ऑल और प्रेजेंट का मतलब प्रेजेंट, तो यानी कि आप एक समय पर एट वंस आप हर जगह जो है प्रेजेंट है, present in all places at once, उसको क्या बोलते हैं, ओमनी प्रेजेंट बोलते हैं। सो, ये थे आपके कुछ वर्ड्स Chapter नंबर 10 से जो कि हमने आज के इस सेशन में डिस्कस करे। आई होप आप सभी को ये वर्ड्स जो है काफ़ी ज़्यादा इजी और समझ भी आए होंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर देना ताकि Chapter नंबर 11 का नोटिफिकेशन आप बिल्कुल भी मिस ना करो। Thank you.